Hello friends, welcome from dream fantesy and आज हम एक्सप्लेन करेंगे मैच नंबर Qualify-2 जो कि होगा चेन्नई में। एंड चेन्नई के ग्राउंड काफ़ी इस बार अब बैटिंग कंडीशन उसकी बदली है, जो पहले से हमेशा से स्पिनर्स का डोमिनेशन रहता था वो धीरे से ख़त्म हो गया, ठीक है। तो दोनों के अगर मैच प्रिडिक्शन की बात करें तो थोड़ा सा पल्ला हैदराबाद का भारी है, मुझे ऐसा लग रहा है पर्सनली बेस पे। हाँ, राजस्थान भी अच्छा मैच प्ले करके आई है, हाँ, लेकिन बटलर की जो कमी है वो उनके लिए अखरेगी इस मैच में भी। लास्ट मैच आ गया था बट लेकिन थोड़ा सा जितना ऊपर बढ़ेंगे हैदराबाद हो सकता है डोमिनेट कर ले, ठीक है। इस ग्राउंड की बात करें तो टाइमिंग होगी साढ़े सात से। एंड ग्राउंड की बात करें तो पहले इस ग्राउंड में जैसे सात मैच हुए जो पिछले, उसमें दो मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट, ठीक है, और पाँच मैच जीती है बैटिंग सेकंड। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है सेकंड इनिंग में चेस करना ईजी होगा, ठीक है। तो हमारे प्रिडिक्शन में भी हैदराबाद फेवर चलेगी। अगर हैदराबाद ने चेस करा तो अपन और अच्छा लेके चल सकते हैं इसको, ठीक है ना। तो फर्स्ट ओवर चेजिंग ईजी है, दो पाँच से, दो फर्स्ट इनिंग, पाँच सेकंड इनिंग, ठीक है। विकेट की बात करें तो देखो फर्स्ट इनिंग में, तो फर्स्ट इनिंग के बता रहा हूँ, ग्यारह विकेट लिए स्पिनर्स ने सेकंड और पच्चीस विकेट लिए पेसर्स ने, मतलब डबल का एवरेज है, ठीक है, डबल से थोड़ा सा ज़्यादा। पेसर्स का डोमिनेशन, पहले चेन्नई में स्पिनर्स का डोमिनेशन होता था, अब पेसर्स से ज़्यादा हो। और यही अगर जब सेकंड इनिंग में हम लोग आ रहे हैं तो छः विकेट लिए स्पिनर्स ने और तीस विकेट लिए पेसर्स ने, मतलब पाँच गुना। मतलब सेकंड इनिंग का स्पिनर्स काम नहीं कर रहा। जब अगर सेकंड इनिंग में जो भी स्पिनर्स आए तो उसको हम लोगों को नहीं रखना है, और कैप्टन वाइस कैप्टन तो भूल के भी नहीं रखना है। इस सेकंड इनिंग में स्पिनर्स में कौन आ जाएगा? अश्विन आ जाएंगे, और चहल आ जाएंगे, ठीक है। तो जो भी सेकंड इनिंग का स्पिनर बदेगा उसको हम लोग नहीं रखेंगे, ये चीज़ याद रखना सेकंड इनिंग वाले मोस्टली, ठीक है। टोटल विकेट जितने गिरे हैं उसमें सत्रह विकेट रहेंगे स्पिनर्स के और पचपन विकेट रहेंगे पेसर्स के। सत्रह विकेट स्पिनर्स के, पचपन पेसर्स के, मतलब पेसर्स का डोमिनेशन रहेगा, स्पिनर्स का इतना डोमिनेशन नहीं है। दोनों के बीच की हेड टू हेड की बात करी जाए तो उन्नीस मैच हुए हैं दोनों के बीच में, और उसमें से दस मैच जीती है हैदराबाद और नौ मैच जीती है राजस्थान। तो ओवरऑल बराबर ही है, कोई इतना फर्क इससे नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। अब अपन देखते हैं डायरेक्ट कंडीशन, तो बावन परसेंट चांसेस है हैदराबाद के और अड़तालीस परसेंट चांसेस है आरआर के, ठीक है। हाँ, वो अप्रॉक्स बराबर ही चल रहा है, कोई इतना फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। ओवरऑल एवरेज स्कोर देखा जाए तो एक सौ छियासठ का एवरेज स्कोर है और ज़्यादा रन नहीं बनेगा, बैलेंस्ड पिच रहती है, बैटिंग के लिए भी है और पेसर्स का डोमिनेशन भी रहता है, ठीक है। रियान पराग ने एक ही मैच प्ले करा है, उसमें सैंतालीस रन मारे हैं। बाकी अभिषेक शर्मा ने दो मैच प्ले करे तो एवरी मैच में चौबीस चौबीस रन मार रहे हैं। हेनरिक क्लासन ने भी अठारह मारे, जायसवाल के दो मैच में सत्रह हर मैच में, मतलब ज़्यादा कोई काम नहीं कर पाया। अब आते एस आर एच के मयंक मार्कंडे, एक ही मैच प्ले करा, दो विकेट लिए थे। आर अश्विन ने दो विकेट लिए और यूजी चहल ने डेढ़ दो विकेट, मतलब वो दो विकेट के आसपास, ठीक है।
अब अपन देखते हैं डायरेक्ट प्लेयर स्टेट्स की हम लोग किन प्लेयर्स पे हम लोग रिस्क लेंगे, किन प्लेयर्स पे हम लोग दाव लगाएंगे, ठीक है ना, और किन बड़े प्लेयर्स होंगे जिनको हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं अपनी टीम में। तो अभी तक पहली बात तो वीडियो को लाइक नहीं की तो लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लास्ट टाइम चल रहा है वर्ल्ड कप के लिए आपके लिए पूरी सीरीज आएगी। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेशन से शुरुआत करते हैं। तो देखो विकेट कीपर में तीन खिलाड़ी आपको दिखेंगे, संजू सैमसन, हेनरिक क्लासन और ध्रुव जुरैल, ठीक है। सबसे ज़्यादा पड़ला जाएगा संजू सैमसन और हेनरिक क्लासन पे, ये बात फिक्स बात है। अब संजू सैमसन की जो लास्ट की तीनों पारियाँ थी बिल्कुल नहीं चले, क्या पता ऐसा क्या बैठा कि ये बिल्कुल नहीं चले, और थोड़े से हैवी मैच में थर्ड नंबर पर बैटिंग भी आ रही, सब कुछ है, लेकिन चल नहीं रहा, तो थोड़ा सा हो सकता है इस मैच इस ग्राउंड पे भी इनका रिकॉर्ड खराब, अपोनेंट के खिलाफ रिकॉर्ड खराब है। एक ही मैच पे लेकर आ उसमें दो पॉइंट दिए, और स्टेडियम में भी एक ही मैच पे लेकर उसमें उन्नीस पॉइंट दिए, मतलब अपोनेंट भी इनको पसंद नहीं है, स्टेडियम भी इनको पसंद नहीं है, ठीक है। तो इस हिसाब से ये, ये बनते हैं हमारी पहली पिक जिसको हम लोग बाहर कर सकते हैं। अगर आपका ज़्यादा दिल कर रहा है तो कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल मत रखना, पिक करके जा सकते, ठीक है, अगर आप हेनरिक क्लासन को ड्रॉप कर रहे हैं तो। फिर आते हैं हेनरिक क्लासन। हेनरिक क्लासन के साथ ये सीन है कि लास्ट के दोनों मैच इनके अच्छे गए और भरपूर बैटिंग भी आई है इस वजह से, क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर बिल्कुल कोलैप्स हो गया, तिरासी पॉइंट परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, और इस स्टेडियम में एक ही मैच प्ले करा है उसमें छब्बीस पॉइंट दिए, ओपोनेंट के खिलाफ भी एक ही मैच प्ले करा उसमें पैंसठ पॉइंट दिए। देखिए अगर आप टॉप ऑर्डर से किसी को ड्रॉप करके चल रहे हैं, हेड को या अभिषेक शर्मा को, तो इनको कैप्टन वाइस पिक करके बिल्कुल मस्ट लेके चलना। अदरवाइज अगर आप दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हैं तो फिर इनको आप लाइटली ले सकते हो, ठीक है। फिर आता ध्रुव जुरैल। तो ध्रुव जुरैल का इतना सीनियर वाला पोज नहीं है, चलू स्टेडियम में अच्छा मैच प्ले कराए ना, इकतालीस पॉइंट दिए, बट लेकिन इतना कोई है वो नहीं है इनका रिकॉर्ड, ठीक है। फिर आता है ट्रेविस हेड, जो कि इस गेम के भी हीरो रहेंगे, और लास्ट के दोनों मैच इनके जीरो जीरो से गए हैं, तो हो सकता है ये मैच इनका अच्छा जाए। पिचासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, अभी भी छत्तीस परसेंट सिलेक्शन परसेंट कैप्टन लेके चल रहे हैं लोग, और पिछले लास्ट मैच में तो ओवर भी कराया था उन्होंने, लेकिन ओवर इमरजेंसी में कराया, बाकी ऐसा ओवर वाली बात नहीं है। इस स्टेडियम में एक ही मैच प्ले करा, बीस पॉइंट दिए हैं, मतलब स्टेडियम में खेलना मज़ा नहीं आता, और ओपोनेंट के खिलाफ एक ही मैच प्ले करा, चौरासी पॉइंट दिए, ठीक है। तो इस हिसाब से जो हमारी टीम में पिक होने के वाली तो परफेक्ट पिक बनते हैं कि पिक तो होकर चलना है, बट हाँ कैप्टन वाइस कैप्टन में फंसी रहेगी बात। मुझे ऐसा लगता है ये मैच इनके लिए अच्छा होगा क्योंकि दोनों मैच में इनकी ये नहीं चले, ठीक है। फिर आता है यशस्वी जायसवाल, चौरासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है और लास्ट मैच में कम बैक करा है, इकहत्तर पॉइंट दिए थे उन्होंने, और स्टेडियम में इनको खेलना इतना पसंद नहीं है, तैंतीस पॉइंट, लेकिन ओपोनेंट इनको पसंद है, एक सौ दो पॉइंट दिए हैं उन्होंने, ठीक है। अब देखना इस साइड से जो भी लेके चलो, एक एक को लेके चलना। मुझे ऐसा लगता है कल यशस्वी जायसवाल का दिन नहीं हो सकता है क्योंकि लास्ट मैच इनका हो गया था अच्छा, ठीक है। अभिषेक शर्मा, अब देखो इस साइड से दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रखना हम लोगों को, ऐसा ना हो कि आप रख दें कप्तान हेड को और अभिषेक शर्मा को वाइस कैप्टन, ये सीन मत करना। तिरासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, तेरह और अप्रोक्स तीस परसेंट कैप्टन वाइस कैप्टन भी है, ठीक है।
इनके मैच अच्छे गए हैं, इस स्टेडियम में इनको खेलना पसंद नहीं है, इस ग्राउंड में भी खेलना पसंद नहीं है, तो दो दूसरी पिक बनते हैं जिस पे हमारा डाउट फंस जाएगा, और आप चाहें तो अभिषेक शर्मा के साथ भी ड्रॉप करने वाली कंडीशन में जा सकते हैं, ठीक है। राहुल त्रिपाठी एक मैच था इनका हो गया, वो पिछला मैच था, इतना सीरियसली नहीं लेते हम लोग इनको, और इनके तो और दोनों मैच हो गए, और जब दो मैच हो जाते किसी के तो हमारी टीम से वो अप्रोक्सली बाहर हो ही जाता है, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन वाला तो सीन है ही नहीं है, हाँ, लेकिन बाहर करने वाली कंडीशन में भी हम लोग रख सकते हैं, ठीक है। बाकी रोमन पॉल बहुत नीचे हो जाते हैं, हाँ, लेकिन पिछले मैच में फील्डिंग अच्छी करी थी, हेटमेयर की उसमें बैटिंग आई थी। फिर टी के कैडमोर, अगर आपको देखो जीएल में लेके जाना है रिस्क लेके, और आप चाहते हो कि जायसवाल को ड्रॉप करके, तो आप जा सकते हैं, अदरवाइज इतने चक्कर में मत पड़ना, ठीक है ना, क्योंकि हो सकता है इस साइड से बॉलिंग अच्छी है, टी नटराजन हुआ, भुवनेश्वर कुमार हुआ और पैट कमिंस हुए, तो हो सकता है कोई ना कोई फंसा ले इनको, ठीक है। अब्दुल समद, अगर आप टॉप ऑर्डर से ड्रॉप मार रहे हो तीन स्टार्ट के खिलाड़ी तो आप जाएं, अदरवाइज बिल्कुल मत जाएं, ठीक है ना, क्लियर कट बात। फिर आता है हमारा ऑलराउंडर सेक्शन, जो कि ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे पहले नज़र दिखती है। सबसे बेहतरीन खिलाड़ी जो आरआर की तरफ से सीजन में चले वो है रियान पराग। बानवे परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है और लास्ट मैच में भी अच्छी बैटिंग करी, लास्ट के तीन मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर भी हुए हैं। इस स्टेडियम में खेलना पसंद है यार इनको, देखो बहत्तर पॉइंट, ओपोनेंट के खिलाफ भी खेलना पसंद है एक सौ नौ पॉइंट, तो ऐसा बंदा तो हम लोग को लेके चाहिए ही है जो बिल्कुल हर मैच में चले, और तीनों मैच में ड्रीम टीम में कंसिडर हुए तो बिल्कुल ये बंदा सेफ पिक भी होएगा और बिल्कुल लेके भी चलना, ठीक है। के एन रेड्डी लास्ट मैच में बॉलिंग भी कराई थी और चले नहीं थे, लेकिन हाँ ये मैच अच्छा हो सकता है क्योंकि बैटिंग भरपूर आ रही है और इस स्टेडियम में ज़रूर थोड़ा सा फंसे हैं, लेकिन ओपोनेंट के खिलाफ इनको खेलना पसंद आया है इनको, ठीक है, हमेशा से। तो ये भी हमारी अच्छी पिक बनेंगी जो लेके जा सकते हैं, ठीक है। अश्विन के लिए अगर सेट सेकंड बॉलिंग आए तो, तो लेके मत चलना, अगर आप टॉप ऑर्डर से ड्रॉप करके चल रहे हो तो आप लेके जा सकते। देखिए लाके लास्ट के चार के चार मैच में ड्रीम टीम में कंसिडर हुए हैं, क्योंकि देखो बैटिंग भी आ जाती, लेकिन इस स्टेडियम में एक ही मैच पे लेकर आप तिरसठ पॉइंट दिए, तो ओपोनेंट के खिलाफ केवल छः पॉइंट दिए, तो मतलब ओपोनेंट के खिलाफ इतने नहीं चलेगी, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारे बाहर हो जाएंगे अश्विन भी। अगर सेकंड इनिंग में आई तो, और फर्स्ट इनिंग में आई तो हम लोग रिस्क ले सकते, बॉलिंग का बोल रहा हूँ, अगर फर्स्ट बॉलिंग कराई तो हम लोग रिस्क ले सकते हैं, अदरवाइज सेकंड इनिंग में हम लोग रिस्क नहीं लेंगे। अब्दुल समद सॉरी शहबाज खान, तो इस इनिंग में स्टेडियम में रिकॉर्ड ख़राब है, ओपोनेंट के खिलाफ भी रिकॉर्ड ख़राब है, दोनों रिकॉर्ड ख़राब है, तो बस बात ख़त्म। फिर आता है हमारा बॉलिंग सेशन, और बॉलिंग सेशन में सबसे पहले दिखता है अपन को पैट कमिंस। और लास्ट मैच में तो जैसा मैंने बोला भी था कि पैट कमिंस को आप बीस टीम भी हो तो बीस के बीस में रखना, क्योंकि हम लोग टॉप ऑर्डर से ड्रॉप करके गए थे और बैटिंग साइड से रन भी बने थे, ठीक है। तो अस्सी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज, अगर आपको टॉप ऑर्डर से लगता कोई जाएगा तो हो सकता है ये विकेट बैटिंग अच्छी कर सकते हैं। इस स्टेडियम में रिकॉर्ड ख़राब है, एक ही मैच पे लेकर आओ, चार पॉइंट मिले, चार इसलिए कि देखो बैटिंग से बैटिंग आई नहीं है और बॉलिंग में विकेट नहीं मिला हुआ, तो चार पॉइंट ये हिसाब से, ठीक है।
टी नटराजन मोस्ट पिक है इस ग्राउंड इस बन, इस टीम की, और अगर आर जीती हैदराबाद, अगर आप हैदराबाद को जिता रहे हो तो बहुत अच्छा पार्टिसिपेट रहेगा टी नटराजन का। चौंसठ परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है और अभी जरूर फंसे चल रहा है, लेकिन हाँ क्वालिटी है, इस ओपोनेंट के खिलाफ खेलना पसंद है। एक ही मैच पे लेकर आप बासठ पॉइंट दिए उन्होंने, ठीक है। फिर आता है यजुवेंद्र चहल। देखो यजुवेंद्र चहल का जैसे सीन है कि एक विकेट तो लेते ही हैं अप्रॉक्स, मतलब ऐसा नहीं है कि खाली हाथ जाएं, लेकिन हाँ एक विकेट तो लेते हैं। और लेकिन अगर आप जीएल के पर्सपेक्टिव देख रहे हैं तो रिस्की फैक्टर है, ओपोनेंट के खिलाफ एक ही मैच पे लेकर माइनस टू पॉइंट दिए उन्होंने, ठीक है। तो मतलब ओपोनेंट के खिलाफ ये चलना पसंद नहीं करते। जो सीन पैट कमिंस का वहाँ पे है बैटिंग के साथ, वही यहाँ ट्रेंट बोल्ट का। अगर टॉप ऑर्डर से आप ड्रॉप करते तो ट्रेंट बोल्ट बल्लेबाजी कर सकते, इकतालीस परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, एक विकेट तो लेके चले ही जाएंगे और इतना टेंशन मत लेना। ओपोनेंट के खिलाफ और स्टेडियम में दोनों के खिलाफ रिकॉर्ड खराब है, तो हाँ अगर चाहें तो रिस्क लेके जा सकते हैं, अदरवाइज आप, क्योंकि संदीप शर्मा के साथ जाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि संदीप शर्मा फॉर्म में नहीं है, तो इनके साथ जा सकते हैं, ठीक है। आवेश खान बहुत अच्छी बॉलिंग करा रहा है और लास्ट के तीन मैचों में तो रियल में बहुत शानदार बॉलिंग कराई उन्होंने, और लास्ट के दोनों मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर हुए, लेकिन इस स्टेडियम में रिकॉर्ड खराब है इनका, एक ही मैच प्ले करा, चौदह पॉइंट दिए उन्होंने, ठीक है। फिर आता है संदीप शर्मा इतना नहीं, और वी विजय शंकर ये स्पिनर थे, तो इनके स्पिनर के साथ भी हम लोग नहीं जाएंगे, ठीक है। तो जैसा कि बताया कि अपन को टीम, मुझे ऐसा लगता है हैदराबाद के फेवर में टीम बनाएंगे और खासकर देखेंगे जो सेकंड बैटिंग करेगा उसके फेवर में हम लोग टीम बना के चलेंगे और इसी के लिए जिताएंगे, ठीक है। उसी बेस पे टीम होगी। सेफ पिक रहेगी कौन सी, ट्रेविस हेड कैप्टन रहेगा और रियान पराग वाइस कैप्टन रहेगा। ट्राई करना एक ही कीपर के साथ जाने का और कीपर को दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन मत रखना, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी बिल्कुल लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।